Hi everyone, welcome back to another video. और आज इस वीडियो में हम पता करने वाले हैं क्या रहता है Margo original neem soap का pH level. और अगर आपने इसकी रिव्यू वाली वीडियो अभी तक नहीं देखी तो आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हो, या फिर मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा, आप वहां पे भी जाके देख सकते हो। वैसे आपको क्या लगता है ये soap pH test में पास हो गया या फिर फेल, कमेंट करके जरूर बताइएगा। करते हैं अपने pH test को शुरू। कर लिया है अपने सोप को अनरैप, तो हमारा सोप कुछ इस प्रकार का देखने को मिलता है अंदर से। अब लगाना शुरू करते हैं पानी, ताकि हमारा पीएच पेपर अच्छी तरीके से इस सोप के साथ रिएक्ट करके बता पाए कितना रहता है इसका pH level. तो मैं अच्छी तरीके से पानी लगाऊंगा इस पर, और अब मैं लूँगा अपना पीएच पेपर। अब मैं इसको टच कराऊंगा। टच कराते ही इसने कलर चेंज करने लग गया है ये। और मैं फिर कहूँगा कि जिन सोपों में पीएच पेपर इतनी जल्दी रिएक्ट करता है वो सोप हमारे लिए लॉन्ग टर्म में बिल्कुल भी बेनिफिशियल नहीं रहते। तो हमारा पीएच पेपर का कलर कुछ इस प्रकार का हो चुका है। अब इसको मेज़र करेंगे पीएच मीटर पे, चलिए देखते हैं। अब मेज़र करेंगे पीएच मीटर के ऊपर इस सोप की पीएच वैल्यू। तो इस सोप की पीएच वैल्यू स्टैंड करती है एट से नाइन के बीच में, जो ना ही काफ़ी अच्छी और ना ही काफ़ी बुरी मानी जाती है। एवरेज पीएच ऑफ सोप आप इसको कह सकते हो। जैसा कि आपने इस वीडियो में देखा कि इस सोप का pH level रहता है एट से नाइन के बीच में, जो ना ही काफ़ी अच्छा और ना ही काफ़ी ख़राब माना जाता है। Average pH level of soap आप इसको कंसीडर कर सकते हो। और मैं ऐसे सोपों को फेस में लगाने की सलाह बिल्कुल नहीं दूंगा, क्योंकि अगर आप ऐसा करोगे तो आपको लॉन्ग टर्म में जाके एक्ने और पिंपल जैसी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा। तो इससे अच्छा है कि आप इन सोपों का इस्तेमाल मत कीजिए। इसकी जगह पर आप फेस वॉश या फिर कोई अच्छे पीएच वाला सोप इस्तेमाल कर सकते हो, जिससे आपको बेनिफिट देखने को मिलेंगे। खैर, अगली वीडियो आपको किस प्रोडक्ट की देखनी है कमेंट करके बताइएगा, मैं उसके ऊपर बना दूंगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। धन्यवाद, जय हिंद।